Good afternoon class civil second year. आज हम लोग अपना अप्लाइड मैकेनिक्स में नया चैप्टर पढ़ेंगे फ्रिक्शन, जिसे हिंदी में कहते हैं घर्षण। तो ये फ्रिक्शन आपने इसकी डेफिनेशन वैसे शुरुआत से पढ़ी होगी कि ये शुरुआत के आपके बेसिक्स है, ठीक है। तो इसमें बताया गया है कि एक अपोजिंग और रेजिस्टिंग फोर्स जो होता है उसे हम सिंपली क्या कहा जाता है, फ्रिक्शन कहा जाता है। जैसे कि हमारी कोई बॉडी अब अगर एक प्लेन में है, ठीक है, उस पर हमने कोई फोर्स लगाया है एफ, और वही ये जो फोर्स है ये रजिस्टरिंग मतलब फ्रिक्शन फोर्स एफ के बराबर है, तो दोनों इक्वल बराबर होंगे, तो उस समय क्या होगा, उसके बीच में एक सरफेस और बॉडी के बीच में क्या होगा, एक एक तो होगा अपोजिंग होगा, वो पीछे को खींच रहा होगा उसे, और एक होगा रजिस्टिंग या फिर रजिस्टिंग होगा, ठीक है। उन दोनों में से एक फोर्स होगा जो क्या कहलाएगा, फ्रिक्शन कहलाएगा। तो जैसा कि इस डायग्राम में आपको दिखाया गया है कि जो आपका फ्रिक्शन है वो फोर्स पीछे को है और जो आप आगे फोर्स लगा रहे हैं वो रिएक्शन इसका ऊपर को जा रहा है, प्रतिक्रिया जो होगी, और भार जो है वो उसका वेट नीचे को होगा। तो इस तरीके से आपको फ्रिक्शन दिखाया गया है इस डायग्राम में। इसके बाद हम देखते हैं कि फ्रिक्शनल फोर्स क्या होते हैं। The properties of two bodies और surface that causes friction is called friction force, ठीक है। जो जो फ्रिक्शन कॉज करता है उसे हम फ्रिक्शन का कहते हैं। इसके बाद हमने कहा है कि टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन कौन कौन से होते हैं। तो वैसे तो टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन काफ़ी होते हैं, लेकिन आपने उसमें आपके उसमें यही है कि स्टैटिक फ्रिक्शन, लिमिटिंग फ्रिक्शन और डायनेमिक फ्रिक्शन। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि स्टैटिक फ्रिक्शन और डायनेमिक फ्रिक्शन लिखा हुआ। इसके बाद स्टैटिक फ्रिक्शन को हिंदी में कहा जाता है स्थैतिक घर्षण और डायनेमिक को कहा जाता है गतिकीय घर्षण। तो आपने सबसे पहले स्थैतिक घर्षण के बारे में पढ़ेंगे। तो वो क्या होता है, the friction between the two bodies या surfaces of the bodies before the relative motion actually starts, ठीक है। तो स्टार्ट होने से पहले अगर बॉडी जब तक रेस्ट पोजीशन में है तब तक के फ्रिक्शन को क्या कहा जाएगा, आपका स्थैतिक घर्षण, ठीक है, स्टैटिक फ्रिक्शन। जब दो पिंडों के सापेक्ष गति नहीं होती तो उस दिशा में सापेक्ष गति की संभावना का विरोध स्थैतिक घर्षण कहलाता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका स्थैतिक घर्षण। इसके बाद जो इसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है, स्टैटिक फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है लिमिटिंग लिमिटिंग फ्रिक्शन कहा जाता है। ये नए टाइप का फ्रिक्शन होता है जिसे हम लिमिटिंग फ्रिक्शन कहते हैं।
अब आप देखेंगे कि जो हमारा नेक्स्ट है वो है डायनेमिक फ्रिक्शन, जिसे हिंदी में क्या कहा है, गतिकीय। तो ये क्या होता है, जब एक पिंड दूसरे के सापेक्ष में गति में होता है, ठीक है, दूसरे पिंड के सापेक्ष में गति में होगा, दोनों में से एक बॉडी कोई भी किसमें होगी, काइनेटिक मोशन में होगी, तो दोनों के संपर्क में जो घर्षण आएगा उसे कहेंगे हम गतिकीय घर्षण, मतलब कि डायनामिक फ्रिक्शन। तो इस डायग्राम में आपको इस दोनों स्टैटिक और डायनामिक फ्रिक्शन को दिखाया है। तो जो हमारा यह इधर वाला एक घर्षण बल लगा हुआ है और एक अप्लाइड फोर्स लगा हुआ है इसमें। तो इसमें जो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर तक कि स्थिर अवस्था है जो कि स्टैटिक पोजीशन है, तो उतने में क्या लग रहा है, स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है। जहाँ से बॉडी आपकी काइनेमेट मतलब काइनेटिक उसमें आई, तो उसके बाद क्या हो गया, उसमें डायनेमिक फ्रिक्शन लग गया। तो काइनेटिक एनर्जी आने के बाद ये डायनेमिक फ्रिक्शन हो गया। अब आपका लॉज ऑफ फ्रिक्शन है, तो घर्षण के जो नियम हैं वो निम्न प्रकार है। पहला है लॉज ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, दूसरा है लॉज ऑफ लिमिटिंग फ्रिक्शन, तीसरा है laws of law of dynamic friction. तो लॉ जो हैं आपके तीन टाइप के होते हैं, लेकिन आपके जो कोर्स में बेसिकली वो है लॉ ऑफ स्टैटिकल फ्रिक्शन। तो इसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, तब तक के लिए thank you class.